Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं इस तरह के प्रश्नों को हल कैसे करते हैं। जैसा कि प्रश्न दिया हुआ है, एक लीटर रिफाइंड तेल का दाम दो सौ रुपया है तो पचास एम एल रिफाइंड तेल का दाम क्या होगा। तो यहाँ पर इस प्रश्न को हल करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक बात याद रखना है कि एक लीटर बराबर एक हज़ार एम एल होता है। एक हज़ार एम एल, ये यानी कि एक लीटर में कितना एम एल होता है तो एक हज़ार एम एल होता है। यहाँ पर इस प्रश्न में एक लीटर के बदले एक हज़ार एम एल भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखना है चूँकि एक हज़ार एम एल रिफाइंड तेल का दाम बराबर एक हज़ार एम एल रिफाइंड तेल का दाम कितना है, दो सौ रुपया। तो यहाँ पर दो सौ रुपया लिख देना है। तो यहाँ पर सबसे पहले एक एम एल, तो यहाँ पर सबसे पहले एक एम एल रिफाइंड तेल का दाम ज्ञात कर लेना है। तो यहाँ लिखना है इसलिए एक एम एल रिफाइंड तेल का दाम बराबर यहाँ जगह दो सौ और बटा एक हज़ार, यानी कि एक एम एल रिफाइंड तेल का दाम कितना हो जाएगा तो दो सौ बटा एक हज़ार। लेकिन हमें ज्ञात करना है पचास एम एल रिफाइंड तेल का दाम। तो यहाँ लिखना है तो पचास एम एल रिफाइंड तेल का दाम बराबर दो सौ बटा यहाँ पर एक हज़ार लिख देना है और गुना पचास एम एल का दाम ज्ञात करना है तो यहाँ पर पचास लिख देना है। चलिए इतना हो गया। अब यहाँ पर जो कटेगा उसको काट देना है। तो देखिए यहाँ से दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा और यहाँ एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा। देखिए पाँच और दो में गुना कर देना है अब। तो यहाँ पर पाँच में दो से गुना करेंगे तो दस हो जाएगा, यानी कि पचास एम एल रिफाइंड तेल का दाम कितना हो जाएगा तो दस रुपया हो जाएगा। ये आंसर हो जाएगा। चलिए एक और प्रश्न को देखते हैं। देखिए इस प्रश्न में क्या दिया हुआ है, एक लीटर रिफाइंड तेल का दाम दो सौ रुपया है तो तीन सौ एम एल रिफाइंड तेल का दाम क्या होगा। तो इसको भी उसी तरह से बनाएंगे जैसे पहले वाले में बनाए थे। सबसे पहले याद रखना है कि एक लीटर बराबर एक हज़ार एम एल होता है, यानी कि एक लीटर में कितना एम एल होता है तो एक हज़ार एम एल होता है। तो यहाँ पर लिखना है चूँकि एक हज़ार एम एल रिफाइंड तेल का दाम बराबर दो सौ रुपया, यानी कि एक हज़ार एम एल रिफाइंड तेल का दाम कितना है, दो सौ रुपया। तो सबसे पहले एक एम एल रिफाइंड तेल का दाम ज्ञात करेंगे। तो लिखना है यहाँ पर, इसलिए एक एम एल रिफाइंड तेल का दाम बराबर यहाँ दो सौ और बटा एक हज़ार हो जाएगा, यानी कि एक एम एल रिफाइंड तेल का दाम कितना हो जाएगा, दो सौ बटा एक हज़ार। तो हमें ज्ञात करना है तीन सौ एम एल रिफाइंड तेल का दाम। तो यहाँ पर लिखना है तो तीन सौ एम एल रिफाइंड तेल का दाम बराबर हमें तीन सौ एम एल रिफाइंड तेल का दाम ज्ञात करना है। तो यहाँ पर लिखना है दो सौ और बटा एक हज़ार और गुना यहाँ पर जो तीन सौ इसको यहाँ पर लिख देना है। चलिए अब यहाँ जो कटेगा उसको काट देना है। तो देखिए यहाँ से दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा और यहाँ एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। अब जो बच गया उसको गुना कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर बीस बचा हुआ है और तीन बचा हुआ है, तो बीस में तीन से गुना करेंगे तो यहाँ पर साठ रुपया आ जाएगा, यानी कि तीन सौ एम एल रिफाइंड तेल का दाम कितना हो जाएगा, तो साठ रुपया, ये आंसर हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इस तरह के प्रश्नों का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए।